News 18 इंडिया कि सरकार के प्रस्ताव में कुछ भी नहीं है। Kwisana ने 5 पसलू पर MSB Guarantee के प्रस्ताव को ठुकरा दिया और कि सान नेताओं के मुटाबग सरकार के प्रस्ताव में कोई स्पश्चिता नहीं है। альные इंडिया फिर्चान लगातार अडिय हुए हैं। कि देखिए उस परस्ताब में बहुत सी समस्यां थी तो माननिय मंत्री महदे ने जो बोला हम इसके उपर डेड़ लाग करोड रुपया खर्च करेंगे तो जो अभी अभी स्टडी आई है जो अन्य-अन्य बुद्धी जीवियों बोल रहे हैं अगर मस्पी लीगल करंटी कान बना दे अब आगे क्या होगा क्योंकि आप लोग कह रहे हैं कि दिल्ली कूछ करेंगे 21 को फैसला ले लिया है बीस को इक इसका समय हैं और इसी खबर पर इस वक्त मानव हमाई साथ जुड़ रहे हैं मानव और क्या जानकारी है प्रस्ताव तो सरकार की ओर से जो आया था उ किसानू ने उसको एक तरीके से साफ दर्शा दिया है अब यह जितनी भी पार्टीज हैं इन सभी लोगों ने यह कहा था कि बैटक बहुत अच्छी रही है बहुत पॉजिटिव रही है पीश गोयल ने बगाईदा मीडिया से बातचीत की तो उन्होंने बताय कि पांच आपकी फसले हैं जिसमें की अरहर की दाल उड़त की दाल मसू पांच साल का इन से कॉंट्रेट कराएगी तो जब यह प्रस्ताव रखा गया तो किसानों ने यह कहता है कि हम अपने बाकी संग्णरों से बातचीत करेंगे आज तमाम किसान नेताओं ने अपने संग्णरों से बातचीत की और उसमें यह निड़ा लिया है कि सरकार के इस धुक्राया जा रहा है क्योंकि किसानों का यह कहना है कि सरकार जितना खर्च इन 5 फसलों की MSP गारणी में पर करेगी उतना ही खर्च लगवग सबीख्याव फसलों पर MSP गारणी दे कर उतना ही वह होगा तो एक तरीके से यह बात किसाननेता यहां पर कहते हुई दिखाई दे रहे हैं दूसी तरफ किसान निताओं ने ये खा कि करीब एक लाग पिछितर हजार करोड का पाम ओयल सरकार बहार से इंपोर्ट करती है और करीब इतने में ही सभी फसलों पर MSP गारेंटी सरकार चाहे तो दे सकती है तो अब एक तरीके से अपनी मांग पर जी मानव्यानी की और मांगें आपर अलग अलग तरीके से रखी जा रही है और दिली कूच का जो रास्ता एक तरीके से किसानों ने अब उसका इंडिकेशन साफ दे दिया है वो भी साफ हो गया विरीके से रह दो के जब एक उjungले जाते है कि भी सो वो बने है वो पतर्मटी जादे का तरीके से रसाल